नमस्कार, आप देख रहे हैं Telangana की तकदीर और मैं हूं Drishti Gupta। Telangana में सियासी घमासान चल रहा है क्योंकि चुनाव नजदीक है। कभी भी चुनाव की तारीखों की घोषणा की जा सकती है, लेकिन सियासी दलों की तैयारी के लिए चुनाव की तारीखों का इंतजार नहीं है। सब जुटे हैं अपना परचम लहराने में। जहां एक ओर Congress अपनी सरकार बनाने के लिए हर तरह की जुगत में लगी हुई है, वहीं भारतीय जनता पार्टी भी केसीआर को बेदखल कर सत्ता पाने की कोशिश में लगी है। तो सत्तारूढ़ पार्टी BRS फिलहाल अपने गढ़ को बचाने के लिए संघर्ष कर रही है। तीनों ओर से खींचतान जारी है। आइए जानते हैं कि किसके हाथों में होगी Telangana की चाबी, किसके वादों घोषणाओं में कितना दम है, और इस बात की चर्चा भी करेंगे। इस बार Telangana की सत्ता तक पहुंचने के लिए कौन सी पार्टी कितना जोर लगा रही है। तो सबसे पहले एक नजर आज की कुछ बड़ी सियासी खबरों पर डालते हैं। प्रधानमंत्री मोदी का Telangana में लगातार दूसरे दिन का दौरा। प्रधानमंत्री ने Telangana को 8000 करोड़ के विकास की परियोजनाओं की दी सौगात। BRS के कार्यकारी अध्यक्ष K TR ने Congress को बिजली के मुद्दे पर जमकर लताड़ लगाई और कहा कि अगर Congress आई तो बिजली के लिए संकट की स्थिति बन जाएगी और हर साल मुख्यमंत्री बदलेगा सो अलग। सीएम के चंद्रशेखर राव ने Telangana में कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी को लेकर छोड़ा नया शगुफा। उन्होंने वेतन संशोधन समिति गठित करने का लिया निर्णय। छह महीने के भीतर सरकार को सौंपेगी रिपोर्ट। आंध्र प्रदेश की जनसेना पार्टी ने Telangana विधानसभा की 32 सीटों पर चुनाव लड़ने का किया ऐलान। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने हैदराबाद में बेघरों को घर देने का किया ऐलान। दो कमरों वाले एक लाख घर बनाएगी केसीआर की सरकार। आइए अब एक नजर डालते हैं इन खबरों पर विस्तार से। प्रधानमंत्री मोदी इन दिनों Telangana में दूसरे दौर के दौरे पर हैं। प्रधानमंत्री ने Telangana को भी 8000 करोड़ रुपए के विकास परियोजनाओं की सौगात दी है। इसके बाद प्रधानमंत्री Telangana के निजामाबाद पहुंचे। वहां बिजली, रेल व स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण सेक्टरों की लगभग 8000 करोड़ रुपए की विभिन्न विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री ने Telangana में मनोहरबाद और सिद्दीपेट के बीच नई रेलवे लाइन का लोकार्पण भी किया। इसके अलावा पीएम मोदी ने धर्माबाद और मनोहराबाद के बीच रेलवे लाइन के विद्युतीकरण का भी लोकार्पण किया। इसके साथ ही उन्होंने Telangana के निजामाबाद से आंध्र प्रदेश के महबूबनगर और कर्नूल की रेलवे लाइन के विद्युतीकरण को भी शुरू किया। साथ ही उन्होंने एनटीपीसी के 800 मेगावाट के बिजली केंद्र को राष्ट्र को सौंपा।
ये अत्याधुनिक बिजली घर 6000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है और यहाँ उत्पादित पिचासी प्रतिशत बिजली कम लागत पर राज्य में ही उपयोग की जाएगी। इस परियोजना से उत्तर और दक्षिण ग्रिड के बीच संपर्क में सुधार होगा और साथ ही प्रत्यक्ष या परोक्ष रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। पीएम मोदी 20 जिला मुख्यालयों में प्रधानमंत्री ने आयुष्मान भारत योजना स्वास्थ्य के बुनियादी ढांचे का भी शिलान्यास किया। 516 करोड़ रुपए की इस परियोजना में 50 बिस्तरों वाले गहन चिकित्सा कक्ष तैयार किए जाएंगे। और अब बात Rahul Gandhi के हवाई छह गारंटी वाले वादे की। पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों के मद्देनजर सभी राजनीतिक पार्टियों और दल हर तरह से जनता को लोक लुभावने वादे करके वोट की राजनीति करने में लगे हैं। ऐसे में Telangana में रैली करते हुए Rahul Gandhi ने कहा था कि अगर Telangana के लोग Congress को अपने राज्य के लिए चुनते हैं तो Congress छह गारंटियों के साथ राज्य को प्रगति की राह पर ले जाएगी और BRS का सूपड़ा साफ कर देगी। Rahul Gandhi ने ये भी कहा कि हमने जो कहा है वो किया है, कर्नाटक वालों से पूछ लो। इसी पर प्रतिक्रिया देते हुए भारतीय राष्ट्र समिति के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री K TR ने Congress पर निशाना साधते हुए कहा है कि Congress नेता इसी पर प्रतिक्रिया देते हुए भारतीय राष्ट्र समिति के कार्यकारी अध्यक्ष और मंत्री K TR ने Congress पर निशाना साधते हुए कहा है कि कांग्रेसी नेता कोमाटी रेड्डी वेंकट रेड्डी अपनी सरकार में मंत्री भी रहे, फिर भी उन्होंने नलगोंडा के लिए कुछ नहीं किया। IT कंपनियां तो दूर, उन्होंने किसी को कंप्यूटर भी नहीं दिलाया और छह गारंटियां दे दी। इस पर कोई कैसे भरोसा करेगा। उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि अगर Congress यहां आई होती तो बस गारंटी के लिए तीन चीजें होती। एक तो दिन में तीन घंटे बिजली आपूर्ति, हर साल मुख्यमंत्री बदलना और बहुत राज्यों में जमकर घोटाला करना। उन्होंने कहा कि कोई नहीं जानता कि अगर Congress चुनाव जीतती है तो मुख्यमंत्री कौन बनेगा। Congress को चुनने का मतलब है कि बिजली संकट को निमंत्रण देना। और अब बात करेंगे कि किस तरह मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने Telangana में कर्मचारियों के वेतन में वृद्धि को लेकर जनता को चूना लगाया है। उन्होंने कहा है कि हम सरकारी कर्मचारियों के वेतन को बढ़ाएंगे। इसके लिए हमने एक वेतन संशोधन समिति, जिसे पीआरसी कहते हैं, गठित की है, जिसमें मुख्य सचिव शांति कुमारी ने एन शिवशंकर, जो कि एक रिटायर्ड आईएएल हैं, उनको समिति का अध्यक्ष चुना गया है और बी रमैया, वो भी एक रिटायर्ड आईएएस हैं, उनको उस समिति का सदस्य नियुक्त करने के लिए एक पत्र जारी किया है। अब ये कमेटी जो हमने बनाई है, ये छह महीने के अंदर ही अंदर सरकार को काम की रिपोर्ट सौंपेगी, ऐसे हमने निर्देश दे दिए हैं। फिलहाल वित्त विभाग को हमने वेतन संशोधन समिति की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए आवश्यक धन और कर्मचारियों की व्यवस्था करने का आदेश भी दिया है। साथ ही राज्य सरकार ने कर्मचारियों को पाँच प्रतिशत अंतरिम पारिश्रमिक का भुगतान करने का निर्णय भी लिया है। इससे आने वाले समय में राज्यीय कर्मचारियों व उनके परिवारों को किसी तरह की खराब आर्थिक स्थिति का सामना नहीं करना पड़ेगा।
और अब चलते हैं अगली खबर की ओर। आंध्र प्रदेश की बड़ी पार्टी जनसेना पार्टी ने यह घोषणा की है कि वो आने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर काफी गंभीर है और वो पड़ोसी राज्य आंध्र प्रदेश में एक प्रमुख राजनीतिक दल भी है, जिसका आंध्र प्रदेश में भाजपा और तेलुगु देशम पार्टी के साथ अलायंस भी है। तेलुगु फिल्मों के जाने माने अभिनेता चिरंजीवी के भाई पवन कल्याण के हाथ जन कल्याण पार्टी की कमान है। उन्होंने ये घोषणा की है कि उनकी पार्टी ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम सीमा और खम्म जिले के आसपास की अधिकांश सीटों पर चुनाव लड़ेगी। हैदराबाद में अभिनेता से नेता बने पवन कल्याण की जनसेना पार्टी ने ये घोषणा की है कि वह Telangana में आगामी विधानसभा चुनाव में 32 सीटों पर चुनाव लड़ेगी और जीतेगी भी। जबकि Telangana के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने अगस्त में 115 निर्वाचन क्षेत्रों के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों की घोषणा पहले ही कर दी थी। चलते हैं अगली खबर की तरफ, जहां सीएम केसीआर ने हैदराबाद और उसके आसपास की जनता को संगारेड्डी जिले में कोल्लूरू के लोगों को 2 बीएचके के घर दिए थे। उनसे कहा था कि इसके लिए सरकार ने 9,600 करोड़ रुपए अभी तक खर्च किए हैं और 1 लाख लोगों को लाभान्वित किया है। ऐसे ही 30,000 घर हम और बना रहे हैं जो पाइपलाइन में हैं। उन्होंने कहा कि सरकार आने वाले सालों में 1 लाख और 2 बीएचके के घर बनाने की राह पर काम कर रही है, जिससे नागरिकों को अच्छी क्वालिटी के घर मिलें और उनके सिर पर भी छत हो। इसीलिए हमारी सरकार का समर्थन करें। उन्होंने कहा कि कोई और पार्टी गरीबों को ऐसी गुणवत्ता वाले घर नहीं दे सकती, अगर दे देगी तो मैं इस्तीफा देने को तैयार हूं। Congress के लिए जहां Telangana का विधानसभा चुनाव जीतना एकमात्र एजेंडा रह गया है, क्योंकि Congress विधानसभा में जीत को लेकर अपनी पूरी ताकत झोंक रही है। इसके लिए Rahul Gandhi Telangana में सपरिवार रैली करते भी दिखाई देते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि आने वाले आम चुनावों के लिए यही रास्ता उपयुक्त है, वरना उनकी सरकार कहीं की नहीं रहेगी। क्योंकि भाजपा ने हैदराबाद में काफी सीटों पर अपना परचम लहराया है, तो उस बार Telangana भी उसके लिए ज्यादा दूर नहीं है। इस समय BRS का मुख्य एजेंडा है कि Congress और BJP को जितना हो सके भला बुरा कहो और अपनी पार्टी को दोबारा सरकार में लेकर आओ। लेकिन ऐसा होने की उम्मीद काफी कम नजर आ रही है, क्योंकि अगर आपकी सरकार ने अच्छा काम किया होता तो Telangana की जनता को किसी और पार्टी के भरोसे नहीं बैठना पड़ता। क्योंकि भाजपा ने देश की जनता को इतना कुछ दिया है तो Telangana पीछे कैसे रह सकता है। इसीलिए यकीनन Telangana के लोगों में यह भरोसा है कि मोदी जी जैसा नेता ही अब उनके दुख दूर कर सकता है। तो Telangana की तकदीर में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।